हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम लोग covid 19 का थोड़ा सा जानकारी लेंगे कि covid 19 काफ़ी सभी जितने भी यहाँ यूट्यूब पे वर्क कर रहे हैं तो सभी लोग coronavirus covid 19 के जानकारी दिए हैं। तो मैं भी एक वीडियो आप लोग के लिए जानकारी से रिलेटेड ये वीडियो है कि अगर आप covid 19 के बारे में अपडेट रहेंगे तो फिर आपके लिए बेस्ट रहेगा, तो आप प्रिकॉशन कर सकेंगे या फिर आप अपने आप को सुरक्षित कर सकेंगे। तो चलिए आज के इस covid 19 अपडेट देखेंगे। ये चाइना से शुरू हुआ था। कहाँ से? चाइना, वुहान से। वुहान जो एक सिटी थी वो टूरिज्म सिटी थी, जहाँ पे लोग टहलने जाते हैं या फिर एजुकेशनल प्लेस था, मान लीजिए वहाँ पे काफ़ी एजुकेट पढ़ने वाले स्टूडेंट जाते थे, तो वहीं से फैला था काफ़ी ये, इसीलिए टूरिज्म प्लेस था। तो वहाँ टहलने गए, फिर वहाँ से सभी लोग अपने स्थान पे गए, अपने घर पे गए, तो काफ़ी तेज़ी से फैला था इसीलिए। तो हम लोग देखेंगे कि इसका अगर आपको सिम्टम आते हैं तो मेडिसिन कौन-कौन सा इसमें यूज करना, कौन-कौन सी दवा इसमें हम लोग यूज कर सकते हैं। तो काफ़ी जिसको कोई भी सिम्टम आते हैं ये सिम्टम, तो ये दवा अभी गवर्नमेंट ये दवा प्रिस्क्राइब की गई है। ये देखिए जैसे pro prophylaxis and treatment for covid nineteen. Covid nineteen का उपचार क्या है? पेशेंट विद माइल्ड सिम्टम, कि कोई भी पेशेंट हो, किसी को भी होता है तो पहले इसका mild symptom, mild mean symptom जो मतलब हल्का सा सिम्टम जो होता है वो पहले फीवर आपको होगा, फीवर होगा, कफ आएगा, बॉडी पेन होगी, वीकनेस होगा, रनी होगा, और फीवर और ये जो कफ खांसी जो आती है ये सूखी खांसी आती है, और बॉडी में पेन होने लगता है क्योंकि इसमें विटामिन डी थ्री कैल्शियम की कमी होने लगती है और वीकनेस होने लगता है, और आपकी नोज जो होती है वो बहने लगती है, रनी मीन्स, और नोज आपका रनी नोज होने लगता है, और सोर थ्रोट जो आपका गले का वो खराश जिसको कहते हैं, खराश टाइप लगने लगता है। तो आप ये पूरा ये सिम्टम है तो एकदम क्लियर होना चाहिए। जो भी मतलब मान लीजिए हम लोग को तो बचाव करना है ना, तो यही है। तो अगर मेडिसिन कौन-कौन सा यूज करते हैं इसमें, चलिए हम मेडिसिन भी थोड़ा देख लेते हैं। इसमें फर्स्ट पे है आइवरमेक्टिन है। आइवरमेक्टिन 12 एक दवा होती है, मेडिसिन होती है। ये क्या करती है, ओडी होती है, 5 दिन की ये दवा है। 5 दिन में अगर आपके माइल्ड सिम्टम है तो ये 100% ये मेडिसिन जो है, इस मेडिसिन से कोई भी पेशेंट है उसको एकदम रिलैक्स हो, मतलब सही हो जाता है। बस उसको आइसोलेट होना पड़ता है। आइसोल आइसोलेशन में क्यों रखते हैं, ये भी एक सवाल है। आइसोलेशन में, आइसोलेशन में रखने का मतलब वो अकेले रहेगा, कोई भी उससे मिलेगा जुलेगा नहीं। आइसोलेशन का मतलब उसको जो पेशेंट रहेगा उसका treatment, T R E A T treatment उसका बेस्ट हो, होने लगता है और वो स्प्रेड नहीं कर पाता। मान लीजिए उसको कोविड हुआ उस पेशेंट को, तो आइसोलेट हो जाएगा तो उसका treatment बेस्ट तरीके से होगा और वो स्प्रेड नहीं होगा, मतलब कोविड उसको हुआ रहेगा तो स्प्रेड नहीं होगा। इसीलिए आइसोलेट होना तो काफ़ी ज़रूरी होता है। तो किसी से मिलना जुलना नहीं होता है, तो आपका treatment अच्छा होगा और समय से आप अच्छे हो जाएंगे।
और इवरमेक्टिन, इवरमेक्टिन ट्वेल्व क्या है, ये वार्म जो हम लोग के पेट में, स्टमक में जैसे किसी पेशेंट के कीड़े हो जाते हैं जो वार्म हो जाते हैं, वो इसी, इसी को ये मारता है इवरमेक्टिन। और एजिथ्रोमाइसिन पाँच सौ एम जी, ये भी ओडी लेना पड़ता है, ये भी ओडी। ओडी का मतलब होता है दिन में एक बार लेना पड़ता है। और ये एजिथ्रोमाइसिन ये एंटीबायोटिक है। डॉक्सीसाइक्लिन ये भी एंटीबायोटिक है, सौ एम जी लेनी पड़ती है, बी डी दिन में दो बार लेनी पड़ती है। और टेबलेट जिंक, जिंक की टेबलेट भी इसमें प्रेस्क्राइब किया गया है पचास एम जी, ये बी डी ये भी दो बार लेनी पड़ती है दिन में। और टेबलेट पी सी एम पैरासीटामॉल होता है छः सौ पचास एम जी, इसीलिए तो टेम्परेचर डाउन करने के लिए काफ़ी मतलब हाई डोज का ये पी सी एम पैरासीटामॉल यूज़ किया जाता है। जैसे कालपाल आता है, एक कालपाल आता है, कालपाल भी आता है और काफ़ी दवा आते हैं छः सौ पचास एम जी के पैरासीटामॉल के, तो वो यूज किए जाते हैं। और पेंटाप चालीस, ये तो गैस के लिए है, एसिडिटी के लिए है, पेंटाप भी यूज किया जाता है। ओडी दिन में एक ही बार यूज किया जाता है, खाली पेट, ये देख लीजिए लिखा भी है खाली पेट। और कैप्सूल जिंकोविट, जिंकोविट क्या है, जिंकोविट आपकी इम्यूनिटी को डेवलप करेगा। इम्यूनिटी मतलब हाँ, आपको रोग प्रतिरोधक क्षमता को ये बूस्ट करेगा, क्योंकि ये मल्टीविटामिन होता है जिंकोविट, तो ये भी ओडी दिन में एक ही बार लेना होता है। और एक आता है पाउच आता है, ये कैल्सिरॉल सेचेट आता है, ये, ये with half glass water for thirty days, मतलब दिन में एक ही बार लीजिए और आधे गिलास वाटर में आप तीस दिन तक लगातार कंटिन्यू लीजिए, क्योंकि ये कैल्शियम इसमें होता है ना, तो जो आपकी बॉडी पेन होती है, बोन पेन होती है, ये विटामिन डी थ्री की वजह से होती है। तो विटामिन डी थ्री क्या करता है, कैल्शियम को बढ़ाता है। विटामिन डी थ्री आपके डाइजेस्टिव सिस्टम जो होता है वहीं से एब्जॉर्ब करके बोन को भेजता है ये सब, तो ये हो जाता है। और आप type aspirin, heart, heart patient जो होता है उसको एस्प्रिन भी लेना पड़ता है, बट ये हार्ट पेशेंट जो रहता है उन्हीं को लेनी पड़ती है। नहीं इतनी दवा आप अगर लेते हैं, आप नहीं किसी भी पेशेंट को अगर होता है, ये कोविड की थोड़ी सी सिम्टम भी दिखाई देती है, ये सिम्टम है, फीवर होगा, कफ हो गया, बॉडी पेन, वीकनेस या रनी नोज या थ्रोट, अगर ये सब इन्फेक्शन है तो ये दवा ले सकते हैं। ये दवा ऐसा नहीं है कि कोरोना की दवा है, कोरोना की दवा नहीं है, पर ये कोरोना से आपको क्या करेगा, कोरोना से मतलब आपको बचाएगा उस वायरस से। तो वायरस से फिर आप क्या करेंगे, ये दवा ले भी सकते हैं आराम से। ये नहीं कि ये दवा ले रहे हैं तो ये कोरोना की दवा है, कोरोना की दवा नहीं है, ये आपकी इम्यूनिटी को डेवलप करेगा, इम्यूनिटी बस डेवलप करता है। और आप आइसोलेट होइए, गर्म पानी से गरारा लीजिए, लेना पड़ता है। फिर उसके बाद गरारा लेने के बाद आपको क्या पीजिए, काढ़ा एक आता है, काढ़ा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, काढ़ा भी पीना पड़ता है। तो ये सब होते हैं। और क्या करना पड़ता है, आपको स्टीम इनहेलेशन करना पड़ता है, जिसको कहते हैं भाप लेना। दिन में तीन बार भाप लिया जाता है। अगर भाप लेते हैं तो आपका जो म्यूकस होता है ना, वो म्यूकस को पतला कर देता है और आपका जो ये रिस्पायरेटरी एरिया होती है, ये नली जो होती है रिस्पायरेटरी, जैसे आपका ट्रैकिया ये सब हो गया, नोज, नोज वाला जो नॉस्ट्रिल एरिया होती है, वो क्या करती है, उसको क्या करता है, ये एकदम मान लीजिए अगर वहाँ म्यूकस रहता है तो म्यूकस को हटा के आसानी से आप सांस को ये इन्हेलेशन करवाता है। तो ये होता है। और आपको डेली तीन से चार लीटर पानी पीना चाहिए जिस भी पेशेंट को ये सिम्टम दिखाई देते हैं, और सात से आठ घंटे आपको सोना चाहिए। मतलब मॉनिटर ऑक्सीजन सेचुरेशन, सेचुरेशन जो ये पार्शियल प्रेशर किसका ऑक्सीजन का जो होता है वो लेस देन 95, मतलब लेस देन 95 से, से नहीं होना चाहिए। इन्फॉर्म टू द फिजिशियन, अगर आपका 95 से लेस देन होता है ऑक्सीजन सेचुरेशन तो फिजिशियन को इन्फॉर्म करना चाहिए जिस भी पेशेंट को ये हुआ है। तो ये डॉक्टर एसोसिएशन के जे एम यू लखनऊ से ये जो दवा है ये प्रिस्क्राइब किया गया है और ये दवा काफ़ी अच्छी है, काफ़ी ये बेनिफिट मतलब बेनिफिशियल भी है। ये देखिए इसका पाउच भी दिखा देते हैं, जो ये कैल्सीफेरॉल का है, कोलीकैल्सीफेरॉल का ये है, ये कैल्सीफेरॉल वन ग्राम सेचेट के नाम से आती है। तो ये हो गया। और इसके ये इसके बेनिफिट हैं, ये विटामिन डी थ्री को बढ़ा देता है, बॉडी पेन जो होती है उसको रिलैक्स करता है, यही सब इसमें वर्क करता है। और सीके फर्स्ट पे तो दवा हो गया, आपको दवा लेनी है, आइसोलेट होना है। और सेकंड पे आपको मास्क बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिस भी पेशेंट को हुआ हो, जिस भी पेशेंट को नहीं हुआ है। इस समय क्या है ना, कभी कहीं कहीं आपको कोविड के पेशेंट किसी एरिया में ज़्यादा दिखेंगे, तो उस एरिया में अगर आप कभी चले गए तो इन्फेक्शन होने के चांस ज़्यादा होते हैं। बट अगर आप मास्क लगाए हैं तो ये समझिए अस्सी परसेंट, सिक्सटी टू एट्टी परसेंट आपको ये कोरोना होने का चांस एकदम नहीं रहेगा, क्योंकि आप मास्क लगाए हैं। और मास्क आपको ज़रूरी है मास्क लगाना कि ये 95 जो भी मास्क हो। ये देखिए मैं तो मास्क लगाया ही हूँ, तो ये 95 का मास्क मैं लगाया था और लगाता भी हूँ हमेशा। और सेकंड पे आपका मास्क फर्स्ट पे हो गया, सेकंड पे आपको हाथ क्या करना चाहिए, वॉश करना चाहिए, hand wash करना चाहिए सेकंड पे। टाइम टू टाइम, ये नहीं कि एक दिन में, ये समझिए इस समय तो पाँच से छः बार, सात बार, आठ बार आपको hand wash भी करना चाहिए। फर्स्ट पे ये देखिए फाइव स्टेप होते हैं hand wash के। बेट हैंड आप हाथ को गीला करिए, सोप लीजिए थोड़ा सा, फिर आप उसको रब करिए, ट्वेंटी सेकेंड तक रब करिए और फिर उसके बाद आप धुल लीजिए और हैंड को ड्राई कर लीजिए और आप जो भी यूज कर रहे हैं पानी को उसका टैप बंद कर दीजिए। तो ये फाइव स्टेप आपके एकदम इम्पॉर्टेंट है। फर्स्ट पे हैंड, हैंड को गीला करना, तो ये सभी को पता है, बट ये स्टेप आपको एकदम अच्छे से करना चाहिए। हैंड को रब करना चाहिए, बीस सेकंड तक दिया गया है, इसमें पच्चीस सेकंड तक आप हैंड को एकदम रब अच्छे से करिए, सभी तरफ घुमा फिरा के करिए अच्छे से। और जो नेक्स्ट स्टेप है, नेक्स्ट स्टेप क्या है, नेक्स्ट स्टेप जो आपको सैनिटाइज करना है। सैनिटाइज मतलब जिसको कहते नहीं है, आप sanitizer यूज करिए। sanitizer यूज करने से क्या होगा, अगर आप hand wash कर लीजिए, मान लीजिए पहले फर्स्ट पे hand wash कर लीजिए, अब सेकंड पे आप सैनिटाइज यूज करते रहिए, लगभग दो से तीन चार घंटा तक आप सैनिटाइज करके हैंड को यूज कर सकते हैं कहीं पे। फिर उसके बाद तीन से चार घंटे बाद फिर हैंड को क्या करिए, वॉश करिए, क्योंकि हमेशा sanitizer करेंगे तो फिर नहीं सही रहेगा, क्योंकि उस पर हमेशा डस्ट पार्टिकल वायरस के अटैक होता रहता है, तो वॉश करना भी इम्पोर्टेंट है। और भाप लेने के फ़ायदे क्या हैं, चलिए ये भी देख लेते हैं। भाप क्यों लिया जाता है। नाक और गले में जमा म्यूकस पतला हो जाता है, जिससे हम लोग आसानी से सांस ले सकते हैं। म्यूकस से ही कफ बनता है, तो कफ क्या करता है, म्यूकस पतला हो जाता है। भाप लेने से कफ कफ पर कंट्रोल भी हो जाता है, इसलिए भाप लेने की सलाह दी जाती है। तो ये हो जाता है भाप लेने के फ़ायदे। बेहतरीन तरीके से सांस लेना संभव हो जाता है अगर हम भाप लेते हैं तो। जो नास्ट्रिल, ये नोज का जो एरिया होता है पूरा, ये आपका क्या हो जाता है, पूरा एकदम क्लियरेंस हो जाता है, तो अच्छे से सांस ले पाते हैं, सांस लेने की नली खुल जाती है और शरीर को पर्याप्त ऑक्सीजन मिल जाता है, जिससे शरीर में जो टिश्यू होते हैं अच्छे से वर्क कर पाते हैं। नहीं तो वैसे तो डिस्पीनिया हो जाता है, D Y S P I N E A. Dyspnoea क्या होती है, ये शार्टनेस ऑफ ब्रीथिंग होती है, मतलब आप जो सांस लेते हैं उसमें शार्टनेस होने लगता है, तो डिस्पीनिया की कंडीशन आने लगती है। लेकिन याद रहे, coronavirus ख़त्म नहीं करता ये भाप लेने से, ये नहीं कि coronavirus ख़त्म हो जाएगा, ना ही जो दवा हमने बताया था उससे भी coronavirus के जो वायरस होते हैं, ह्यूमन वायरस जो होते हैं, म्यूटेशन वायरस है ना, ये अपने आप को चेंज कर लेते हैं, तो ये ह्यूमन वायरस है, ये ख़त्म नहीं होता जल्दी। बट आप अगर प्रिकॉशन आइसोलेट अपने आप को करेंगे, दवा समय से समय लेंगे, काढ़ा गर्म पानी करेंगे, तो हाँ ख़त्म हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। इम्यूनिटी डेवलप होगा, आपका रोग प्रतिरोधक रोग प्रतिरोधक क्षमता डेवलप होगी, जिससे आप अच्छे से अपने आप को डेवलप कर पाएंगे और अच्छे हो जाएंगे। ना ही ये संक्रमण नहीं रोकता, ना ही ये इन्फेक्शन रोकता है भाप जब लेते हैं हम लोग। तो जो जो भी पेशेंट को कोविड हो जाता है उसको तो ये treatment काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, जितना ये पूरा बताया गया है। ज़्यादा भाप लेने के नुकसान भी हो जाते हैं, तो ज़्यादा भाप भी नहीं लेना है। तो ये सब पूरा एकदम पूरी कंप्लीट जानकारी हो गई। और ये ह्यूमन वायरस है, ये काफ़ी, ये उन पेशेंट में मान लीजिए जिस पेशेंट को डायबिटीज़ हो या हाइपरटेंशन हो, बीपी अधिक होता हो, ब्लड प्रेशर, तो उन पेशेंट के लिए काफ़ी खतरा वाला वायरस है। वही वही मान लीजिए आप ये पहले क्या था, जब फर्स्ट बार पिछली बार आया था तो ये था कि इसमें ये सिर्फ बूढ़े में होता था, जिसको मान लीजिए पचास प्लस एज थी उनके लिए काफ़ी खतरा था, पचास प्लस ईयर्स एज के सभी को। और अब इस बार जो अभी ये हुआ है काफ़ी ख़तरनाक है, ये सभी में हो रहा है, बच्चे बूढ़े जवान सभी में हो रहा है। तो ये इसीलिए आप डायबिटीज़ मान लीजिए कोई पेशेंट है तो उनको तो काफ़ी दिक्कत है, ये अटैक जल्दी हो जाता है। तो जहाँ पे इन्फेक्शन एरिया हो, मान लीजिए कहीं कोविड पेशेंट हैं तो उस एरिया में आप अवॉइड करें, एकदम ना जाएं उस एरिया में, तो आपको जाना ही नहीं है, क्योंकि अगर हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ है तो काफ़ी चांस होते हैं इस डिजीज़ को होने के। तो आप उस एरिया में नहीं जाएंगे और अभी आप लोग अपने आप को सुरक्षित करिए, अच्छे से रहिए, जितना प्रिकॉशन है सब आजमाइए, सब अच्छे से रहिए, सेफ रहिए, सेफ प्लेस पे रहिए। अगर आप गांव में रहते हैं तो आपको तो बेस्ट है, आप अच्छा एक प्लेस ले लीजिए कहीं पे भी, आप वहीं पे हमेशा रहिए, पढ़ाई करिए, जो भी करना है आप अच्छे से करिए, बट अपने आप को थोड़ा अकेलेपन में रखिए, भीड़ भाड़ में मत जाएं। और इस समय क्या शादी विवाह का माहौल है तो काफ़ी जाने का भी मन करता है, तो अभी अवॉइड करिए, मत जाइए। अगर रहेंगे तो काफ़ी शादी बारात करेंगे। तो अभी यही सब आप प्रिकॉशन करके रखिए, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, अपने आप को सेफ रखिए। और एक चीज़, अपने आप को स्ट्रांग समझिए, ये नहीं अपने आप को इम्यूनिटी डेवलप करके रखिए और स्ट्रांग मतलब क्या पॉजिटिव सोचिए, नहीं तो फिर काफ़ी दिक्कत हो जाती है। तो ये सब है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे इसके बारे में और कोई जानकारी होगी तो तब भी बताएंगे। चलिए, thank you.